लेखाकर्म आवश्यकता है किंतु अंकेक्षण विलासिता है। यहाँ एक कथन दिया हुआ है और कहता है कि अंकेक्षण विलासिता है
जबकि लेखाकर्म आवश्यकता है। आगे है, परंतु इस कथन पर सभी व्यापारियों का मत नहीं है। ये कथन जो दिया हुआ है इस पर सभी व्यापारियों का मत नहीं है। यह कथन तो केवल उन व्यक्तियों के हैं जिनका व्यवसाय थोड़ी पूंजी व छोटे पैमाने का होता है। ये जो कथन है लेखाकर्म आवश्यकता है जबकि अंकेक्षण विलासिता है। यह कथन सभी प्रकार के व्यापारियों का नहीं है। किन व्यापारियों का है ये कथन? उन व्यापारियों का यह कथन है जिनका व्यवसाय थोड़ी पूंजी व छोटे पैमाने का होता है। आगे है, परंतु बड़े पैमाने के व्यवसाय जो विशाल पूंजी से व्यापार करते हैं, जहां भारी मात्रा में उत्पादन होता है, बड़ी मात्रा में कर्मचारी कार्य करते हैं, उनके संबंध में यह बात नहीं कही जा सकती है
कि अंकेक्षण विलासिता है।
जबकि जो व्यवसाय बड़े पैमाने की होती है और बड़ी पूंजी से यानी कि विशाल पूंजी से व्यापार करते हैं और उत्पादन भी जहां बहुत अधिक मात्रा में होता है, कर्मचारी भी जहां अधिक मात्रा में कार्य करते हैं, उनके लिए अंकेक्षण विलासिता नहीं है। मतलब कि जहां पर ज़्यादा उत्पादन होगा, ज़्यादा कर्मचारी होंगे, तो उन संस्थान में छल कपट, धोखाधड़ी, इन सब की संभावना होती है। इसीलिए उनकी लेखा पुस्तकों की जांच करने के लिए अंकेक्षण का सहायता लेना पड़ता है।
अंकेक्षण आवश्यकता है जबकि लेखाकर्म विलासिता है। यह कथन छोटे व्यापारियों के लिए है, बड़े व्यापारियों के लिए यह कथन नहीं है।
आगे है, अगर आप लिख रहे हैं तो उसके बाद लिखिए, पैराग्राफ चेंज नहीं करना है, उसी लाइन में फिर लिखना है कि पुराने समय में लेन देन की मात्रा कम होने के कारण लेखाकर्म की आवश्यकता नहीं होती थी। मतलब कि पुराने समय में जनसंख्या कम था, इसलिए लेन देन भी कम होता था, व्यापार छोटा होने के कारण लेखाकर्म की आवश्यकता नहीं होती थी। आगे है, उस समय लेखांकन को विलासिता समझा जाता था। आज भी गांव में जहाँ छोटे छोटे दुकान होते हैं, जहाँ लेन देन कम होता है, तो अपना हिसाब किताब नहीं लिखता है। पुराने समय में इसी हिसाब किताब लिखने की प्रक्रिया को विलासिता समझा जाता था।
यह परंतु औद्योगिक क्रांति के पश्चात व्यापार के रूप में आश्चर्यजनक प्रगति हुई। मतलब कि औद्योगिक क्रांति के बाद व्यापार में आश्चर्यजनक बढ़ोतरी हुई, व्यापार तेजी से बढ़ा। एकाकी व्यापार, साझेदारी संस्थाएं और बड़ी मात्रा में पूंजी के लिए मिश्रित पूंजी कंपनियों का जन्म हुआ। फलस्वरूप लेन देन बढ़े और लेखाकर्म का प्रयोग आवश्यक हो गया। औद्योगिक क्रांति के बाद क्या हुआ? तो औद्योगिक क्रांति के बाद एकाकी व्यापार, साझेदारी संस्थाएं और बड़ी मात्रा में पूंजी के लिए बड़ी मात्रा में पूंजी के लिए मिश्रित पूंजी कंपनियों का जन्म हुआ।
इससे क्या हुआ कि लेन देन बढ़े और लेखाकर्म का जो प्रयोग था वो लेखाकर्म का प्रयोग आवश्यक हो गया।
इसके बाद है लेखाकर्म की अनिवार्यता के संबंध में निम्नलिखित तथ्य है। लेखाकर्म अनिवार्य है, उनके लिए कुछ बिंदु दिया गया है। नंबर वन, याद करने की सीमा। व्यापारिक लेन देन में वृद्धि होने के कारण लेन देन अधिक समय तक याद नहीं रखे जा सकते हैं, अतः लिखना आवश्यक है, अर्थात लेखाकर्म आवश्यक है। व्यापारियों का लेन देन जब बढ़ जाता है, अधिक लेन देन होने लगता है, उन लेन देन को अधिक समय तक याद नहीं रखे जा सकते हैं, इसीलिए लेन देन को लिखना आवश्यक है, अर्थात लेखाकर्म आवश्यक है। इसके बाद नंबर टू,
या हानि ज्ञात करना। इसमें है व्यापारी साहस करके पूंजी लगाता है, संपूर्ण वर्ष मन लगाकर कार्य करता है, तो वर्ष के अंत में वह यह जानना चाहेगा कि उसके व्यापार में लाभ हुआ है या हानि हुआ है। यह केवल लेखाकर्म से ही संभव हो सकता है। जितने भी कंपनी या संस्था होती है वो संस्थाएं साहस करके पूंजी लगाता है और वर्ष भर मन लगाकर कार्य करता है, तो वर्ष के अंत में वह जानना चाहता है कि व्यापार में जो पूंजी लगाया उस पूंजी से उसे लाभ हुआ है या फिर हानि हुआ है, और इसके लिए उसे लेखाकर्म करना पड़ता है। मतलब कि लेखाकर्म करने से लाभ या हानि ज्ञात करने में कठिनाई नहीं होती है।
दोस्तों मैं इससे पहले और भी क्वेश्चन का वीडियो अपलोड कर चुका हूं, इस वीडियो के बाद उन सब क्वेश्चन को भी देख सकते हैं। चैनल पर क्लिक करके अंदर प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। नंबर थ्री, आर्थिक स्थिति का ज्ञान। प्रत्येक व्यापारी अपनी संस्था की आर्थिक स्थिति जानना चाहता है। मतलब कि जितने भी व्यापारी होते हैं वो व्यापारी अपनी संस्था की आर्थिक स्थिति कैसी है ये जानना चाहती है। आगे है जो लेखाकर्म द्वारा ही पता किया जा सकता है, क्योंकि उसके चिट्ठे से ही आर्थिक स्थिति का ज्ञान हो पाता है। अगर कोई व्यापारी अपनी संस्था की आर्थिक स्थिति जानना चाहता है तो वह लेखाकर्म द्वारा पता कर सकता है, क्योंकि उसके लेखाकर्म के चिट्ठे से ही आर्थिक स्थिति का ज्ञान हो पाता है।
नंबर फोर, पिछले वर्ष से चालू वर्ष की तुलना। इसमें है व्यापार की प्रगति को देखने के लिए चालू वर्ष की तुलना पिछले वर्ष से की जाती है, इसीलिए लेखाकर्म अत्यंत आवश्यक है। मतलब कि व्यापार की प्रगति कैसी है यह जानने के लिए जो अभी का वर्ष है, मतलब कि चालू वर्ष है, उसका तुलना पिछले वर्ष से की जाती है
और इस तुलना करने के लिए लेखाकर्म अत्यंत आवश्यक है। इसके बाद नंबर फाइव, न्यायालय में प्रमाण। लेनदारों को रुपया देने के लिए व देनदारों से रुपया लेने के लिए कई मुकदमे चलते रहते हैं। मतलब कि व्यापार में जो लेनदार एवं देनदार होते हैं उनको रुपया देने के लिए व रुपया लेने के लिए कई प्रकार के मुकदमे चलते रहते हैं। आगे है जिनमें लेखा पुस्तकों का प्रयोग न्यायालय में प्रमाण के रूप में होता है। मतलब कि लेनदार व देनदार के संबंध में किसी प्रकार का मुकदमा हो जाए तो उस समय लेखा पुस्तकों का प्रयोग न्यायालय में प्रमाण के रूप में होता है। अगर आप लिख रहे हैं तो पैराग्राफ चेंज कर दीजिए और नीचे लिखिए।
इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि वर्तमान परिस्थितियों में लेखाकर्म सभी तरह के व्यापारियों के लिए आवश्यक एवं अनिवार्य है। तो इन सब तथ्यों से पता चलता है कि वर्तमान समय में क्या है कि लेखाकर्म सभी तरह के व्यापारियों के लिए, छोटे एवं बड़े सभी प्रकार के व्यापारियों के लिए आवश्यक एवं अनिवार्य है। आगे है ankekshan vilasita hai, इसके पक्ष में निम्न तर्क दिए जा सकते हैं। ankekshan vilasita hai, इसमें कुछ तर्क दिए गए हैं।
नंबर वन, अधिक खर्च। ankekshan vilasita hai, उसमें जो तर्क दिया हुआ है उसमें नंबर वन है अधिक खर्च। इसमें है अंकेक्षण कराने के लिए योग्य व प्रशिक्षित अंकेक्षक नियुक्त किया जाता है। मतलब कि कोई कंपनी या संस्था में अंकेक्षण कराने के लिए योग्य व प्रशिक्षित अंकेक्षक नियुक्त किया जाता है। आगे है जिसका पारिश्रमिक अधिक होता है। अंकेक्षक का जो पारिश्रमिक है यानी कि वेतन है वो अधिक होता है, जो छोटे व्यापारी इसे सहन नहीं कर पाते हैं। तो अंकेक्षण कराने के लिए क्या होता है कि योग्य व प्रशिक्षित अंकेक्षक नियुक्त किया जाता है और जो अंकेक्षक जो होता है उसका पारिश्रमिक जो है वो अधिक है अंकेक्षक का, जिससे क्या होता है कि छोटे व्यापारी इसे सहन नहीं कर पाते हैं। नंबर टू, समय की बर्बादी।
अंकेक्षक को विभिन्न विवरण और सूचनाएं व स्पष्टीकरण देने पड़ते हैं, जिन्हें देने में काफ़ी समय बर्बाद हो सकता है। संस्था में जो अंकेक्षक होते हैं उसको विभिन्न प्रकार के विवरण बनाकर देना पड़ता है, सूचनाएं देने पड़ते हैं और स्पष्टीकरण देने पड़ते हैं। इससे काफ़ी समय बर्बाद हो सकता है। इसीलिए अंकेक्षक का कार्य करने के लिए छोटे व्यापारी गंभीरता से नहीं लेता है। जितने भी छोटे व्यापारी होते हैं वे अंकेक्षक का कार्य करने के लिए गंभीरता से नहीं लेते हैं। नंबर थ्री, औपचारिकता को पूरा करने में कठिनाई। अंकेक्षण के लिए बहुत सी औपचारिकता करनी पड़ती है। अंकेक्षण में क्या होता है, बहुत प्रकार की औपचारिकता करनी पड़ती है, जैसे प्रमाणकों को तिथिवार लगाना, लेनदारों व देनदारों की सूची तैयार करना, विनियोग, संचय व ऋणों की सूची बनाना आदि। क्या क्या है तो प्रमाणकों को तिथिवार लगाना, लेनदारों व देनदारों की सूची तैयार करना, विनियोग, संचय व ऋणों की सूची बनाना आदि एक छोटे व्यापारियों के लिए विलासिता होती है। अंकेक्षण का कार्य छोटे व्यापारियों के लिए विलासिता होती है। इसके बाद नंबर फोर है प्रतिष्ठा का प्रश्न। इसमें छोटे व्यापारियों द्वारा अंकेक्षण कराना समाज में केवल प्रतिष्ठा बढ़ा सकता है, जिससे लोग समझे कि वह अच्छा प्रभावशाली स्वामी है। इसमें है कि छोटे व्यापारी जो होते हैं उसके द्वारा अंकेक्षण कराना समाज में केवल प्रतिष्ठा बढ़ा सकती है। अंकेक्षण का कार्य कराने से होता है कि लोग समझने लगते हैं कि संस्था का स्वामी प्रभावशाली है। आगे कुछ भी हो, छोटे व्यापार के स्वामी अंकेक्षण को विलासिता समझते हैं। छोटे व्यापार के स्वामी अंकेक्षण को क्या समझते हैं? विलासिता।
इसके बाद अगर आप लिख रहे हैं तो पैराग्राफ चेंज कर दीजिए।
इसमें है कंपनी अधिनियम के अनुसार किसी कंपनी में अंकेक्षण अति आवश्यक है। कंपनी अधिनियम पढ़ा होगा आपने, उसके अनुसार किसी कंपनी में अंकेक्षण अति आवश्यक है। इसके बाद है यह युग भौतिक विकास की ओर अग्रसर हो रहा है।
आधुनिक युग जो है, मतलब कि अभी का जो युग है, वह भौतिक विकास की ओर अग्रसर हो रहा है, मतलब कि आगे बढ़ रहा है। आगे है, इस शक्ति परीक्षण के युग में छोटे पैमाने के स्थान पर बड़े व्यापार तथा उद्योग स्थापित किए जा रहे हैं। आधुनिक युग में बड़े बड़े व्यापार तथा उद्योग स्थापित किए जा रहे हैं। क्या बहुत तेजी से बढ़ रहा है, जिससे छोटे पैमाने के स्थान पर बड़े व्यापार तथा उद्योग स्थापित किए जा रहे हैं। आगे है, जहां बड़े पैमाने पर विनियोग होते हैं वहां वैज्ञानिक ढंग से हिसाब किताब रखना परम आवश्यक है। जहां पर क्या क्या बड़े बड़े पैमाने पर इन्वेस्ट हो रहे हैं, वहां पे वैज्ञानिक ढंग से हिसाब किताब रखना अत्यंत आवश्यक है, परम आवश्यक है। आगे है, इस हिसाब किताब का अंकेक्षण स्वामी, संस्था तथा सभी संबंधित व्यक्तियों एवं पक्षों के हित में आवश्यक है। अंकेक्षण का कार्य किनके हित में आवश्यक है? तो स्वामी, संस्था का जो स्वामी है, संस्था के हित में होगा तथा सभी संबंधित जो संस्था से जैसे जितना शेयर के मालिक होंगे, अंशधारी होंगे और भी कई पक्षों के हित में आवश्यक है। इसके बाद है अंकेक्षण से त्रुटियां व गबन
प्रकाश में आते हैं।
अंकेक्षण से जितना भी त्रुटि हुआ होगा, जितना भी गलती हुआ होगा, वह सब प्रकाश में आते हैं, मतलब कि पता चलता है कि कौन कौन सी त्रुटियां हुई है। आगे है, जिससे किए गए भूल में सुधार लाया जा सकता है, जिससे क्या होगा कि अंकेक्षण के द्वारा किए गए भूल में सुधार भी लाया जा सकता है। यह है प्रतिस्पर्धा के इस युग में लेखाकर्म एवं
बोल रहा है कि प्रतिस्पर्धा के इस युग में लेखाकर्म एवं
अंकेक्षण दोनों व्यापार की सफलता के लिए आवश्यक है। तो प्रतिस्पर्धा के इस युग में लेखाकर्म और अंकेक्षण दोनों व्यापार की सफलता के लिए आवश्यक है। एंड थैंक यू. आज का क्लास यहीं तक। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि और भी क्वेश्चन का वीडियो आपको मिल जाए। Thank you.